हमें रेस्क्यू लाइन पर करीबन 3 बजे कंचना जी का कॉल आया। उन्होंने बताया एक प्रेग्नेंट गाय लेबर पेन में है और उसका बच्चा बाहर नहीं आ पा रहा, हम जल्दी से आकर उसकी डिलीवरी करा दें। 4 बजे हम घरों पहुंचे। कंचना जी जिन्होंने हमें कॉल किया था वह हमें सुनसान रास्ते से होते हुए एक खंडर की ओर ले गई, जहां पर एक टूटा फूटा सा घर था और लग रहा था कि सालों से यहाँ कोई रहने नहीं आया। उन्होंने बताया कि प्रेग्नेंट गाय अंदर है। जब हम अंदर घुसे तो अंदर लाइट नहीं होने के कारण पूरा अंधेरा छाया हुआ था, कुछ भी नहीं दिख रहा था। वहाँ पर डिलीवरी करवा पाना बहुत ही मुश्किल था। हमने रस्सी बांधकर गाय को बाहर लाने की कोशिश की, पर दर्द में होने के कारण वह बाहर नहीं आ रही थी। साहिल लगातार कोशिश कर रहा था, पर वो गाय बीच रास्ते ही गिर जा रही थी। जैसे तैसे हमने गाय को बाहर किया और एक पिलर से बांध दिया। गाय इतनी दर्द में थी कि वो खड़ा ही रहना नहीं चाह रही थी। उसने बैठने की कोशिश की, पर लड़खड़ाते हुए वो अपने पेट के बल गिर गई। ये अच्छा संकेत नहीं था। बच्चे के पैर उसके गर्भ से निकले हुए साफ दिख रहे थे। ऐसे कंडीशंस को मेडिकल टर्म में dystocia कहते हैं, जिसमें बच्चे किसी कारणवश गर्भ में फंस जाते हैं और नेचुरली डिलीवर नहीं हो पाते। ज़्यादा देर फंसे होने के कारण दम घुटने से बच्चे के अंदर मौत भी हो सकती है। डॉक्टर गुलशन ने बच्चे को बाहर निकालने की जैसे ही कोशिश की, गाय दर्द से पूरी तरह से छटपटा उठी। उसने उठने की भी कोशिश की। हैंडल करने में ज़्यादा मुश्किलात ना आए, इसलिए हमने उसके पैरों को भी बांध दिया। अब हमने उसे बेहोश इसलिए नहीं किया क्योंकि बेहोशी में बॉडी के मसल्स कॉन्ट्रैक्ट कर जाते हैं और इस कॉन्ट्रैक्शन में उसे डिलीवरी करवा पाना बहुत ही मुश्किल होता। हमारी कोशिश यही थी कि उसकी डिलीवरी प्राकृतिक रूप से हो जाए और सिजेरियन के लिए हमें उसे अपने क्लिनिक पर ना ले जाना पड़े। जब जब हम बच्चे को बाहर खींचने की कोशिश करते, गाय दर्द से छटपटाने लगती। छटपटाती हुई वह बरामदे से नीचे गिर गई। हमने उसे सीधा किया जिससे डिलीवरी कर पाना हमारे लिए आसान हो सके। डॉक्टर गुलशन लगातार कोशिश कर रहे थे, पर बच्चा बाहर नहीं आ रहा था। वहाँ मक्खियाँ भी खूब मंडरा रही थी, जिससे बेचारी गाय और परेशान हो रही थी। डॉक्टर गुलशन ने गाय की बॉडी पर डी-मैग स्प्रे किया, जिससे मक्खियाँ उसके शरीर पर ना बैठे और गाय को थोड़ा तो आराम मिले। हमारी लगातार प्रयास के बावजूद भी बच्चा डिलीवर नहीं हो रहा था।
फिर हमने अपनी क्लिनिक को कॉल किया।
ये शायद फार्म में लेके आनी पड़ेगी।
क्यों सर?
ये ऐसे नहीं निकलेगा बच्चा, बच्चा काफ़ी बड़ा है, सिजेरियन करना पड़ेगा इसका ना,
ले आओ, अभी तो कुछ कर नहीं सकते, उसको तो लेना ही पड़ेगा।
गाड़ी भेजनी पड़ेगी ना यहाँ पे।
भेज दो, भेज दो।
जगह इतनी अंदर और रास्ता सकरा होने के कारण वहाँ गाड़ी का आ पाना भी मुश्किल लग रहा था। हम में से कुछ गाड़ी के लिए कोई और रास्ता खोजने में लग गए।
गाड़ी यहाँ पहुँचने में समय लग रहा था, इसलिए डॉक्टर गुलशन और साहिल ने अपनी प्रयास जारी रखी। इस बार डॉक्टर गुलशन ने पट्टी को लूप बनाकर बच्चे को बाहर निकालने की कोशिश की। गाय को काफ़ी दर्द हो रहा था, उसे कंफर्टेबल करने के लिए हमने उसको सहलाने की भी कोशिश की, पर दर्द उसकी बर्दाश्त से कहीं ज़्यादा था। आज मुझे पता चला कि भले जानवर ना बोल पाए, लेकिन उन्हें भी हम इंसानों जितना ही दर्द होता है। घंटों की कड़ी मशक्क़त के बाद हम बच्चे को बाहर निकालने में कामयाब रहे, लेकिन इस कामयाबी की खुशी में गम तो तभी से मिल गया था जब हम यहाँ पहुँचे थे। हमें पता था कि बच्चा अंदर मर चुका था और अब सारी मेहनत माँ को बचाने के लिए थी। घंटों से चले आ रहे लेबर पेन का राहत और बच्चे के ना बच पाने का दुख दोनों ही माँ के आंखों में साफ झलक रहा था। हमने बिना समय गवाए बच्चे को जल्दी से बोरी में कर दिया, जिससे कि माँ उसे न देख पाए, क्योंकि वो अगर अपने बच्चे को देख लेती तो उसके लिए इस सदमे से उबर पाना बहुत मुश्किल होता।
अब मुझे नहीं पता मां के लिए क्या ज्यादा मुश्किल है, बच्चे का मरा हुआ पैदा होना और उसकी शक्ल भी ना देख पाना, या बच्चे के साथ कुछ दिन बिता के फिर उससे जुदा हो जाना। मुझे लगता है शायद कुछ दिन बिता के माँ का बच्चे से अलग होना आसान होता होगा, नहीं तो कैसे कोई गऊ पालक हर साल अपनी गाय के साथ ऐसा कर सकता है। या ये भी मुमकिन है कि ना तो माँ का अपने बच्चे से किसी भी हाल में अलग होना आसान है और ना ही हमारा अपने स्वार्थ के आगे माँ के दर्द को समझना।